लेकिन आज मैं जो आपको मैसेज देने वाला हूँ उसको ध्यान से समझना सर। हम अपने दिन की शुरुआत कैसे करते हैं। कॉल गेट से भाई साब हम अपना दाफ साफ करते हैं। जिलेट से हम शेव करते हैं। पेर सोप से हम नहाते हैं। ओल्ड स्पाइस को हम शेव करने के बाद लगाते हैं। जौनी वोकर और शिवास रीगल की दारू पीते हैं। एमेजोन से समान खरीते हैं। और दिवाली पे चाइना की लड़िया लगाते हैं। और सवाल करते हैं कि भारती रुपया डॉलर के मुकाबले नीचे क्यों जा रहा है। भाई भारत में बने हुए प्रोड़क्ट पर अगर हम अपना पैसा खर्च नहीं करेंगे तो भारती रुपया डॉलर के अगेंस नीचे जाएगा ही जाएगा। जितना सामान आप फॉर्ण चीजों में विदेशी सामानों को आयात करने में अपने घर में लाने में जितने डॉलर खर्च करते हैं उसका सर रुपय की कीमत पे नहीं जाएगा क्या सर। एक बार अपने घर में अपने देश में बने हुए प्रोडक्स को यूज करना शूरू कीजिए फिर देखिए भारती रुपय की कीमत क्या होती है सिर्फ 15 अगस में जंडा उठाके भारत माता की जय भारत माता की जय बोलने से आप देशभक्त नहीं बन जाएंगे सच्ची देशभक्त बन पाएंगे तभी हमारी देशभक्ती सच्ची होगी नहीं तो 15 अगस की देशभक्ती अकेले 15 अगस की देशभक्ती हमारी देशभक्ती नहीं है और दोस्तों मैं आपसे कहना चाहता हूँ अगर हमने सिर्फ एक साल के लिए सिर्फ एक साल के लिए अपने भा भारत कैसे विश्व गुरू बनने के डिरेक्शन में आगे जाता है और एक बार रिक्वस्ट कर रहा हूं इस वीडियो को शेर जरूर कीजेगा मैसे छोटा देना चाहता हूं ताकि आप परिशान नहों जाएं फॉर्वर्ड जरूर कीजेगा आप लोगों से दिल से रिक्व कर रहा हूं और हाँ जय हिंद और भारत मता की जय